होमेपेथिक मेडिकल रिपर्टरी बाइ डाक्टर रोबिन माफी तो इंट्रोडक्शन की बात करें तो अर्जेन एन कॉंसे नीड वास स्ट्रोंगली फेल्ड बाइद प्रोफेशन फॉर रिपर्टरी विच कुट मीट पेस ऑफ डेवलपमेंट ऑप मोडन पैथोलोजी एन लगन चो है क्या में आजब के सियंगी प्रोफेशन का प्रोफेशन की लिए रिपित और है क्या निज मेडिकल रिपकश कि को यह दैसैं के अले रिपर बेदेग दंध को मुख स्टनेंग आइडिंस प्रेश क्यों ड्रीपाँ डेलन média मेडिज और ह। इसना की थोड हो संब उनने क्या किया कि उनने होमेपेटी सीखा और फिर होमेपेटी के जनरल्स को स्टेडी किया वेरिस मटेरियल को स्टेडी किया ठीक है और फिर वो होमेपेटी में कनवर्ट हुए फिर होमेपेटी वो पहले कैसे डॉक्टर थे नेचुरोपेटिक डॉक्टर थे और उनका जो पर बारिक और क्लाक मेथड़ पर काम करते थे, पिर बाद में उनने केंटीनिन स्कुल को भी फालू किया, क्लासिकल हमेपिती भी उनने लेंड की बाद में, लेटर, रोबिन माफी जो ते उनने एगिप्टियन मेडिकिसिन, से मैं उनको काफी इंटरेस्ट था, मैं उनको से जो कि एगिप्शियन मेडिसिन में दिया हुआ है, ठीक है, तो यह सब दिया हुए, इसके बाद में, the root of होमेपिती, was, अकलमी, and that come from Egypt, इनको यह लगा कि, जो होमेपिती है न, यह एगिप्शियन सिस्टम से काफी लिंक्ट है, है न, तो यह हुआ, फिर रोबिन माफी, को सेंपेतिक मेडिसिन, इस राइट वोर्ड पूर होमेपेथी, होमेपेथी के लिए क्या सब से साही सब देर रोबिन माफी के को से अकोनिंकि सेंपे ज़ुक एग है, और फिर रोबिन माफी को बेस्ट नॉन टीचर के नाम से भी जाना जाता है, वर्ल्यमें, और इनकी ज इस पर बेस्ट है ठीक है इसके सोर्सेस की बात कहते हैं तो इसे सी एलन की नोट एन करेक्टिस्टिक का सुर्स है जे एच एलन डिसीज एन तेरापेटिक ओफिस्कीन टी एफ एलन एंसाइक्लोपीडिया और प्यूर माटीरिय मेडिका इस इस पर तेलन क्लंकर संथेटीक हो गया बेस्ट आई यह बोनि उसें बोगर रिपर्टी सोगे बोड़िक रिपर्टी बोगर सैन अप्टी की बारनेट वह और हो गया कलाओ फिर फेरिंग तन एन जैन्टी कंकोरोडेंस करन सी कीनोट एनिमन मत मतिरमेडिका प्यूरा है थे लिपार्यमेडिका हैंसन टेक्स्ट पूप मतिरिया हुजस और जाहर ठीक है नर हो गया कुंचली केंट रिपर्टोरियम जनरल तो बहुत सारे सोर्स हैं ठीक है नेश लीडर्स हो गया आरपी पतेल में आजम हो गया रोबर्ट असेंशिशियन अजीफ हो गया एना वह जैन अमःपैतिक मेटिकल रिपर्री बफेर पाफेर इस बफेर इस बैस्ट ना प्रिंसिपल आफ क्लीनीकल आज वेल बफेरेेग्ता उर्थ क्लासिकल क्लीनिकल दोनों प्रैक्टिस के लिए युजय कर सकते इसको यह ज्रिपर्टि जो है इसमें यह अल्फा बेटिकल रिपर्टरी है ठीक है अल्टाइप उप केसेस के लिए यूज कर सकते है author का aim क्या था कि modern practical and easy reference book बनाई जाए है ना जिसमें की clinical as well as the pathological rubric भी मिल जाए फिर इसमें mind, general, food, mind, perspiration, constitution, dream सबको इस तरीके के chapters भी मिल जाएंगे अपन को ठीक है इसके अलावे इसमें 4 तरीके की typography दी गई है ठीक है इससे पहले इसमें यह देखते हैं कि this is unique repertory which help in practitioner to find out the similemum on the basis of clinical as well as well as the classical classical method से भी इसको repertise कर सकते हैं और clinical के लिए भी उसकर सकते है author ने दोनों तरीके की को merge कर दिया ठीक है if you do only one type you are half home पर अगर आप एक ही method को use करते हो clinical या classical तो उससे आप half home पर थे हो इसा author ने बोला चार तरीके की typography है लेकिन दोड़ा से इसमें mistake है capital bold underline आएगा यहांपर ठीक है capital bold underline फिर bold telix and roman यह चार तरीके typography हो गई plan and construction की बात करें तो यह alphabetical है abdomen tourist है सारे रूपिक alphabetical arranging है यह न और कित्ते chapter है तो देखो इसमें न जो editions पर डिपेंड करेगा chapters को हम देखते हैं इसमें जो first edition है न उसमें 67 chapters थे ठीक है और first edition इसका कब आया था 1993 में आया था first Indian edition कब आया था 1994 में आया था तो first edition 1993 में आया था और first Indian आया था 1994 में आया था first edition में number of chapter किते थे 67 थे abdomen tourist थे था 1590 pages थे इसमें first edition में के बाद आपन बात करें second edition तो second edition 1996 में आया था जिसमें की chapter जो है 70 हो गए इसमें तीन नए chapter 8 कर दिये तीन नए chapter कौन कौन से थे constitution decision headache constitution decision headache यह तीन नए chapter 8 कर दिये तो second edition 1996 में आया था 70 chapter थे constitution decision headache जो है वह 8 कर दिया यह ना इसमें भी three grade थे और first edition में भी three three grade थे third edition कब आया था third edition जो है वह 2009 में आया था इसमें जो 74 चेप्टर थे इसमें चार चेप्टर जो है वह second edition के जो चार चेप्टर थे कौन-कौन से blood disease emergency और नर्व इनको कहां पे clinical में रख दिया तो second edition के जो चार चेप्टर थे blood, disease, nerve and emergency इसको clinical में रख दिया, delusion चेप्टर को mind में रख दिया, environment को merge कर दिया जनरल्स में और इसमें दस नए चेप्टर भी eight किये गए जैसे cancer, clinical, fanting, curl bladder, speech, spleen, test time, vaccination, weakness ही eight किये गए टोटल इसमें 74 चेप्टर है third edition में ठीक है और यह इसमें clinical chapters भी है जैसे कि disorder, diagnostic, pathologic, decision जैसे सब भी थी हुए यह इसके chapters की बात करें तो abdomen, ankle, arms, back, bladder, bones, brain, breast, breathing, cancer, chest, children, chills, clinical, constitution, coughing, dreams, ear, elbow, eye, face, fanting, fit, female fever, food, calvator, general, cleanse, hands, head, headache, hearing, heart, hips, intestine, joint, kidney, knee, larynx, legs, limbs, liver, lungs, mouth, mind, mouth, muscle, neck, nose, pelvis, perspiration, pregnancy, pulse, rectum, shoulder, skin, sleep, speech, spleen, stomach, stool, test, teeth, throat, time, tongue, toxicity, urine, vatico, vision, vaccination, weakness, risk दिया है रुब्रिक्स का arrangement कैसा है, alphabetically arranged है, सारे रुब्रिक्स ठीके, जनरल्स जो है, वो bigger group of medicines मिलेगी, उसके बास सब रुब्रिक्स भी दिया हुए है, जो की alphabetically arranged है, और ये, केंट रिपर्ट्री के according, ये जो रिपर्ट्री है, केंट रिपर्ट्री पर based है mainly, एना, concept of totality की बात करें, तो इसमें क्या है कि, clinical as well as the classical homeopathic practice में यूज़ कर सकते हैं, केंट जनरल्स, बानिंग उसन के complete symptom, बोगर के pathological जनरल्स, ये सब मिल जाएगा यहाँ पे, जहाँ पे जनरल्स मिलें, वहाँ पे केंट मेथर को यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पे pathological जनरल्स मिलें, वहाँ पे बोगर प्रिंसिपल अपलाई कर सकते हैं, इसके अलावा, इसके adaptability, जहाँ पे जनरल्स प्रमिरेंट हो, जहाँ पे pathological, जहाँ पे clinical symptoms मिल जाए, diagnostic terms मिलें, जहाँ पे जनरल्स अवेलेबल हो, constitution अवेलेबल हो, complete symptom अवेलेबल हो, जहाँ पे positive symptom, जहाँ पे कम symptom मिलें, वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, clinical diagnosis या symptom मिले, general constitution अवेलेबल हो, जहाँ पे complete symptom मिल जाए, जहाँ पे जनरल्स प्रमिरेंट हो, सब तरीके के इसमें उसकर सकते हैं, इसमें methods की बात करें, तो general to particular, complete symptom, pathological, general, causation and concomitant, तो यहाँ पे general to particular, complete symptom, pathological, general, causation and concomitant, और clinical rubrics and modalities, special feature की बात करें, तो इसमें 20,000 नए इसमें valuable information अवेलेबल है, होमपितिक लिटर्चल रिपर्टरी से, 74 चेप्टर्स दी होए, अल्फापितिकल एरेंजरे, हर चेप्टर में clinical rubrics में लेंगे अपन को, इसके लावा 4 ग्रेडेशन की गए है, 1602 drugs है, रिपर्टरी में more than 1602 drugs है, एंटीडोर, unique rubrics जैसे एंटीडो वार्स फ्रॉम एनेस्टेशिया, वार्स फ्रॉम एनेस्टेशिया, वार्स फ्रॉम एनेस्टेशिया, ठीक है, एल्मेंट्स फ्रॉम, आर्टिफिशल फूड एग्रावेशन, कीमो तेरापी, साइड एपक्ट, कीमो तेरापी, साइड एपक्ट, कीमो तेरापी, साइड इसमें जो है ना 4th edition जो आया था ना 2018 में आता जिसका नाम क्या है Meta Repertry तो Meta Repertry जो है 4th edition 2018 में आया था Meta मतलब क्या होता है Showing Awareness of Itself Meta Means Showing Awareness of Itself यह थोड़ा सा नया बता रहा हूं तो इसमें कहा है Meta Means Showing Awareness of Itself Meta Repertry जो है इसमें 49 चेप्टर थे ठीक है तो इसमें काम कर दिया चेप्टर ठीक है 4th edition में Meta Repertry जिसमें 49 चेप्टर जो है 49 हो गए है ना Meta Remedy List भी दी हुई है Meta Word Index भी दिया हुए इसमें यह Homeopathic Medical Repertry और Modern Alphabetical and Practical Repertory Robin Murphy Revised Edition की फोटो Robin Murphy नेचुरोपेथिक डॉक्टर थे जिनका जन्म 15 अगस्त 1950 को हुआ था 18 November 2021 की डेत हुई थी बर्थ प्लेस इनका मिचीगंस और इनकी वाइप का नाम Judith Tascano इनकी फोटो जैसा कि मैंने पहले बताया 1st edition का बाया था 1993 में जिसमें 67 चेप्टर थे 1st Indian Edition 1994 में था 2nd edition 1996 में जिसमें 70 चेप्टर दे सेकेंड ंडियन 2001 में था 3rd edition 2009 में था जिसमें 74 चेप्टर थे और 3rd Indian आए था 2003 में 4th edition 2018 में था जिसमें 49 चेप्टर थे इसके criticism की बात करें तो इसमें claim किया गया है कि alphabetical format में है लेकिन chapter start with general rubrics और Kent Repertory पर based है बट इसमें gradation अलग है और इसमें particular chapters को importance दिया गया है और particularization किया गया है more diagnostic rubric which may lead to selection of specific medicine which will be based on common symptom of disease only Murphy Repertory के misplaced rubric की बात करें तो exila under shoulder, urethra under bladder, expectoration under lungs तो exila को shoulder में दे दिया, urethra को bladder में दिया हुआ है, expectoration को lungs में दिया है और सब rubrics जो है वो rubrics में दे दिया eruption in different chapter are arranged in skater manner gradation देख लेते हैं कि जैसे इसमें capital bold, alanine 4 marks, bold capital 3 marks bold, italics 2 marks or plain small the capital bold, alanine, bold capital, bold italics or plain small